पूर्णिया के रंगभूमि मैदान में महागठबंधन की महारैली शनिवार को संपन्न हुई, लेकिन इस रैली में मुख्य रूप से दो बातों पर काफी ज्यादा जोर दिया गया, या कहिए कि यह पूरी रैली केवल दो बातों के इर्द गिर्द ही घूमती दिखाई दी। पहला, सितंबर 2022 में हुई अमित शाह की रैली का जवाब, तो दूसरा, सीमांचल में पैठ बनाती AIMIM से अपने कोर वोट बैंक मुस्लिम वर्ग को बचाने की कोशिश। बिहार में सत्ता परिवर्तन के तुरंत बाद पिछले साल सितंबर महीने में अमित शाह ने पूर्णिया के इसी रंगभूमि मैदान में रैली की थी। तब उन्होंने यहां सीएम नीतीश कुमार और लालू यादव पर जमकर हमला बोला था। उन्होंने कहा था कि सीमांचल का इलाका नरेंद्र मोदी के भारत में आता है। सीमांचल के चार जिलों के लोगों को किसी से डरने की जरूरत नहीं है। ऐसा कहकर उन्होंने यहां के हिंदुओं को संदेश देने की कोशिश की थी। लेकिन शनिवार को अपनी इस रैली से नीतीश कुमार और tejashwi yadav ने बीजेपी को हर मुद्दे पर जवाब दिया। इस रैली में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुसलमानों को आगाह किया कि वह अपने वोट बैंक को बंटने ना दें, एकजुट रहेंगे तभी मोदी सरकार को केंद्र की सत्ता से बेदखल कर सकते हैं। नीतीश कुमार ने मुसलमानों को यह भी बताने की कोशिश की कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार मुसलमानों के साथ भेदभाव कर रही है। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम समेत महागठबंधन के लगभग तमाम नेताओं ने asaduddin owaisi की पार्टी AIMIM को बीजेपी की बी टीम बताया। उन्होंने कहा कि ये वही बोलते हैं जो बीजेपी इन्हें बोलने के लिए कहती है। उन्होंने कहा कि ये देश भर में बीजेपी के इशारे पर काम कर रहे हैं। पिछली बार भी लोगों को बरगलाकर पांच सीटें जीतने में कामयाब रहे। डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने तो यहां तक कह दिया कि ये वोट के लिए 2024 से पहले कुछ बड़ा करने वाले हैं। सीमांचल लंबे वर्षों तक समाजवादी विचारधारा के दलों का गढ़ रहा है, खासकर लालू प्रसाद यादव के लिए। वे यहां अपने मुस्लिम यादव फार्मूले से लगातार जीतते रहे, लेकिन पिछले कुछ चुनावों से उन्हें लगातार सीमांचल से झटका मिल रहा है। ये बात इस रैली में दबी जुबान में लालू भी कहते दिखाई दिए। खासकर पिछले विधानसभा चुनाव में ओवैसी की पार्टी AIMIM ने सीमांचल में अपने 20 कैंडिडेट उतारे और 5 सीटें अमौर, बायसी, जोकीहाट, कोचाधामन और बहादुरगंज जीतने में कामयाब रही। हालांकि 5 में से 4 विधायकों को आरजेडी की सदस्यता दिलाकर tejashwi yadav ने चुनाव का बदला भी ले लिया था। लेकिन राजनीतिक पंडितों की माने तो अभी ये बातें कहना जल्दीबाजी होगा कि सीमांचल में क्या होगा, क्योंकि सीमांचल में चुनाव हिंदू वर्सेस मुस्लिम होता है। वे कहते हैं कि ध्रुवीकरण केवल एक तरफ से नहीं होता, बल्कि उसकी प्रतिक्रिया भी होती है। ऐसे में सीमांचल इलाके में अग्रेसिव तरीके से अपनी पैठ बना रही AIMIM आरजेडी को सीधा नुकसान पहुंचाएगी। इसका फायदा बीजेपी को जरूर मिलेगा। यही कारण है कि महागठबंधन के नेता बार-बार एकजुटता की बात दोहरा रहे हैं ताकि नुकसान को कम किया जा सके। वहीं पॉलिटिकल एक्सपर्ट ये भी कहते हैं कि asaduddin owaisi जिस तरीके से मुस्लिमों के हक की बातें कर रहे हैं, वो तेजी से लोकप्रिय हो रहे हैं। खासकर युवा वर्ग में उनकी बातों पर गहरा असर भी दिखाई पड़ता है। यही कारण है कि पिछले विधानसभा चुनाव में ओवैसी की पार्टी को बिहार में बहुजन समाजवादी जैसी बड़ी पार्टी से ज़्यादा सीटें मिली। हालांकि सीमांचल के अलावा अन्य इलाकों में फिलहाल वे सीट जीतने की स्थिति में नहीं है। पॉलिटिकल एक्सपर्ट ये बात लगातार कह रहे हैं। साथ ही साथ वो इस बात से भी इनकार नहीं करते कि कोसी और मिथिलांचल के कुछ इलाकों में AIMIM सीटों का समीकरण जरूर बिगाड़ सकती है।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।